असलाम अलेकुम डिया स्टूडेंट्स, यू नो हम जो लेस्न पढ़ रहे हैं, इसका पार्ट फर्स्ट हमने कल किया, मतलब कि आदा पोर्शन हमने पढ़ा, आज हमने यहां से स्टार्ट करना है, गोतमा बुदा बिगान लाइफ as a prince, नेमर सिदार था गोतमा इंडिया, तो for schooling in the Hindu sacred scriptures, and four years later, he returned home to marry a princess, जब यह बारा साल के थे Lord Buddha, तो इनको schooling के लिए बेजा गया, तो वहां पे इन्होंने क्या सीखे कि, इन्होंने Hindu sacred scriptures पढ़े, sacred means holy books, जो इनकी होती है Hindu की, जैसे कि हमारी holy book है, Quran शरीफ, तो वैसे ही Hindu की holy books है, for example, इन्होंने पढ़ा उधर, यजर व ठीक है, तो यही इनकी books होती है, जो इन्होंने वहां study की, and four years later, he returned home to marry a princess, और चार साल के बाद एक गर आये, तो इन्होंने फिर शादी की एक princess से, they had a son and lived for ten years as befitted royalty, इनका एक बेटा हुआ, और दस साल तक इन्होंने ऐसे ही ऐशे अश्रत की जिन्दगी बुजारी, चुंक एशे इश्रत में जिन्दगी गुजारी, और इनका ये बेटा भी ऐसे एशे इश्रत में पलता रहा, at about the age of 25, the prince, here to four, shielded from the sufferings of the world, while out hunting, chanced upon a sick man, then an aged man, then a funeral procession, and finally a monk begging for alms, तो जब ये पचीस साल के थे, पचीस साल तक इनको बिल्कुल नहीं पता था कि दुनिया में कैसी sufferings है, कैसे दुख है, क्या गम है, क्या परिशान है, तो एक बारी क्या हुआ कि ये hunting शिकार पे जा रहे थे, तो वहाँ पे इन्होंने पहले एक बीमार आदमी को देखा, उ बुड़ा आदमी जो था, उनका दुख भी देखा कि इसको क्या क्या सफर करना पड़ता है, और इसके बाद ये एक funeral procession देखते हैं, funeral procession में जब कोई गुजरता है, फिर कैसे उसको कफन पहनाते हैं, फिर उसको कैसे ले जाते हैं, फिर उसको कैसे दाफन करते हैं, या कु These sights so mood him that he at once became a beggar and went out into the world to seek enlightenment concerning the sorrows he had witnessed, तो ये हालत जार देखके, ये चार sights देखके, इनका दिल इतना हिल जाता है, ये इनका turning point होता है life का, और ये एकदम से बिखारी बन जाते हैं, और फिर एक ग्यान हासिल करने के लिए निकल पड़ते हैं, क्यूंकि इनको बहुत दुख होता है ये देखके, और एकदम से ये सब कुछ ऐसरत की जिन्दगी छोड़ देते हैं, अपने physical comforts छोड़ देते हैं, और ये अपना question जो होता है, इसका answer दुणने निकलते हैं, तो ऐसे ही ये बटकते हैं, बटकना इदर उदर फिर न ठीक है, तो साथ साल तक है, ऐसे ही और फाइनली क्या होता है कि फिग ट्री मतलब इंजीर ट्री, इंजीर का दारक होता है, तो उसी के नीचे बैट जाते हैं, और कसम खाते हैं, वोड मतलब कसम खाना, कि अब ये ज्यान हासिल करके ही जाएंगे, अनलाइटनमेंट क्या होता है, रियलाज़ेशन अव दूनि इस दरखत के नीचे मेडिटेशन करते हैं, अबादत करते हैं, फाककशी करते हैं, तो फाइनली क्या होता है कि इस ट्री का नाम पढ़ता है बोधी ट्री, ये बो नहीं है, ये एक्चॉली बोधी है उदर, बोधी ट्री मीन्स ट्री आफ विजडम, विजडम मतलब का जवब मिल जाता है और फिर अपनी तैलीम जो है जो इननोंने सीखा जो इननने ग्यान हासल किया फिर दूसरों के साथ शियर करते हैं, दूसरों तक पहुंचता पहुंचाते हैं, at that point he became known as the Buddha, the Awakened or the Enlightened, जब उनको ग्यान हासल होता है तो फिर इसके बाद इनका नाम पढ बेनारस बोस्त होली आफ दिपिंग प्लेस आन ते रिवर गैंज्ज्ट जैट सर्मन विन प्रिजर्वड और गैंज्ट लाड बुदा जो थे इन्होंने अपना पहला प्रीज मतलब तबलीग करना थीक है अपनी बातें दूसरों तक पोँचाना जो कि रिलजिज बाते होती टीक है तो अपना पहला सर्मन मैंने आफको बोला रिल्जियस लेक्चर तो पहला लेक्चर उन्होंने दिया बेनारस पे City of Bainaras बेनारस जो कि मशूर है मैंने आफको काल भी बोला मतलब कि यह सेकरेड प्लेस मानी जाती है फार बातिंग मीन्स बातिंग नहाने के लिए और का जो यह सर्मन है इसको बिलकुल महफूज रखा गया है और वही सर्मन हम इधर पढ़िंगे इसमें क्या हम पढ़िंगे कि लाड़ बुदा की दानाई के बारे में कि एक इनस्कूरूटेबल जो थी एक दुख जो था जुसको समझना बहुत मुश्किल था किसा गोतमी जो थी एक लड़की थी इनका एक ही बेटा था इकलोता बेटा और उमर गया तो ये बेचारी ग्रीफ मतलब दुखी दुख में इतनी पागल हो जाती है कि अपने इस मुर्दा बच्चे को गोद में उठा कर नेबर के पास ले जाती है हर किसी के गर जाती है और उनको बोलती है प्लीज मुझे इस बच्चे के लिए कुछ दवाई दे दो कोई मेड साइन दे दो ताकि मेरा बच्चा ठीक हो जाए जबकि वो बच्चा डेड होता है और लोग ये कहते हैं कि ये पागल अवरत है किनकि इसका बच्चा मर गया है इन फाक्ट शी वाज़ नट रड़ी तो एक्सेट करने के लिए तयार नहीं थी एट लेंग्ट किसा गोतमी मैट अ मैन वो रिपलाई तो हर रोकेस्ट आइ जवाब देता है इसको वो कहता है आपको कोई दवाई नहीं दे सकता है इसका यू हम लिखते हैं तो पहले क्या लिखा जाता था दी आज कल ये यूज नहीं होता है ये भी एंचेंट है आज कल यूवर लिखते हैं इसके बचाए तो ये आदमी इसको बोलता है कि मैं आफके बच्चे के लिए कोई दवाई नहीं दे सकता है लेकिन मैं एक फिजिशन को जानता हूँ जो कि आफके बच्चे का इलाज कर सकता है तो ये लड़की जो है ये कहती है महरबानी करके जनाब आफ मुझे बोले कि वो आदमी कौन है ता कि वो मेरे बच्चे का इलाज कर सके तो अब ये आदमी बोलता है कि उसका नाम है साक्या मुनी तो मतलब कि लाड बुदा के पास आफ जाओ तो किसा गोतमी जो लेड़ी होती है तो ये अब जाती है लाड बुदा के पास और वहाँ पे चलाती है बोलती है कि पलीज मेरे बच्चे का इलाज कीजे ता कि मेरा बच्चा ठीक हो जाएगा अब लाड बुदा जो है वो उसको जवाब देते है I want a handful of mustard seed मुझे मुठी पर क्या चाहिए mustard seed राई का दाना ठीक है handful मतलब मुठी पर ठीक है and when the girl in her joy promise to procure it the Buddha added the mustard seed must be taken from a house where no one has lost a child, husband, parent or friend तो अब जो लाड बुदा होते हैं अब जो यह लड़की होती है किसा गोतमी तो किसा खुशी के मारे खुश हो जाती है यह बोलती है क्यूंकि इसको लगता है आसान mustard seed लाना कोई बड़ी बात नहीं है तो यह बोलती है हाँ मैं इसको लाओंगी प्रॉक्यर मिन्स उब्टेन यह बोलती है हाँ मैं mustard seed लाओंगी तो लेकिन इसी के साथ लाड बुदा कहते हैं mustard seed आफको उस गर से लाना है जिनका कोई नहीं मारा हो अब तक अब तक किसी को नहीं खोया हो दुनिया मैं ना तो उनका चाइल्ड मारा हूआ हो ना चाहे ना किसी husband को खोया हो ना किसी parent चाहे माँ या बाफ को खोया हो और ना किसी दोस्त को खोया हो यह तो impossible बात थी किनके हर किसी गर में ऐसा होता है मारे लोग बहुत होते हैं जो मर गए होते हैं पूर किसा गोतमी ना वेंट फ्रॉम हाउस तो हाउस और पीपल पिटीड हर और सेड़ ही इस मस्टर्ड सीड टेक ट तो अब जो बेचारी गोतमी है किसा गोतमी यह हर गर गर जाती है और लोगों से इलतिजा करते है कि प्लीज मुझे मस्टर्ड सीड देजे और लोग इस पर रहम खाकर इसके दुख में दुखी होकर इसको मस्टर्ड सीड देते हैं तो इसके बाद क्या होता है कि जब फिर गर वालों से सवाल करते है कि आपके घर में कोई बेटा मरा है, कोई बेटी मरी है, कोई किसी का बाफ मरा है, किसी की माम मरी है, या और कोई दोस्त मरा है, तो लोग अफसूस करते हैं और बोलते हैं आफ एक ऐसा सवाल करती हो मरे तो बहुत हैं और जिन्दा जो है वो ही कम होते हैं उन्हीं की तैदाद कम होती है दुनिया में और लोग इससे गुजारिश करते हैं कि हमारे जख्मों पे अफ नामक न चड़ो हमें वो प्राने दुकाफ याद न दिलाओ और ऐसा कोई घर नहीं था जिसमें कोई न कोई न मरा हो किसा गोता में बेकाफ याद याद नामेद हो जाती है तो यह रोड साइड से बाइट जाती है वेशाइड में रोड साइड तो वहां से लाइट को देखती है दुखी होकर अब यह जो सिटी की लाइट होती है उन्हीं को देखती है क्योंकि लाइट्स को क्या होता कि फिलिकर अप होती है मतलब कि ये कभी ब्राइट होती है कभी डिम होती है ठीक है ना उसी को हम कहता है फिलिकर अप और फाइनली क्या हो जाता है ये लाइट्स एक्स्टिंग्विश हो जाती है बुझ जाती है आज के लिए इतना है, आल्ला हाफिज़